जय श्री राम। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल पर। मैं पंडित आशीष शर्मा। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बुध ग्रह के राशि परिवर्तन के बारे में कि आगामी 8 अप्रैल से लेकर 24 अप्रैल तक बुध ग्रह का राशि परिवर्तन रहेगा और बुध ग्रह यहाँ अपनी नीच राशि यानी मीन राशि से निकलकर अपने शत्रु ग्रह की राशि मंगल की राशि में प्रवेश करेंगे। यानी पहले, यानी 8 अप्रैल से पहले देखें तो ये ग्रह नीच के रहेंगे मीन राशि के अंदर, वहीं 8 अप्रैल के बाद ये ग्रह मंगल की शत्रु राशि के अंदर रहेंगे। यानी ग्रह की स्ट्रेंथ पहले भी कुछ कमज़ोर थी और इस बार भी ये ग्रह बुध कुछ ज़्यादा बेहतर महसूस नहीं करेगा, क्योंकि इस बार ये ग्रह अपने शत्रु की राशि में है। लेकिन इसका सभी 12 राशियों के लिए पृथक पृथक फल भी होगा, क्योंकि इस बार ये ग्रह मंगल की राशि में आया है और मंगल उस दौरान शनि की मूल त्रिकोण राशि में गोचर करेंगे। यानी यह देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कुंडली का गोचर का बहुत ही प्रभावित नियम है, जो ग्रह जिस राशि में परिवर्तन करके गोचर कर रहा है, जिस राशि में वह गोचर करता है उसके स्वामी की ब्रह्मांड में या कुंडली में क्या स्थिति है, ये नियम कुंडली और गोचर दोनों में लगता है। तो बुध यहाँ मंगल की राशि में रहेंगे और मंगल यहाँ शनि की कुंभ राशि में रहेंगे। साथ के उनके साथ शुक्र भी होंगे, उनके साथ बृहस्पति भी कुछ समय के लिए देखे जाएंगे। अप्रैल का महीना 12 अप्रैल में राहु केतु का राशि परिवर्तन होगा तो 13 अप्रैल को बृहस्पति का भी राशि परिवर्तन होगा। अब ये बुध का राशि परिवर्तन 12 राशियों के लिए कैसा होगा, क्योंकि बुध आएंगे मंगल की अग्नि तत्व राशि में, शत्रु राशि में, चर राशि के अंदर। बुद्धि, बुद्धिमत्ता, ज्ञान, शिक्षा, व्यापार, भाषा शैली, वाणिज्य के प्रबल कारक बुध आएंगे। अब बुध यहाँ पर तीन यानी अश्वनी, भरणी, कृतिका यानी केतु के, शुक्र के और सूर्य के नक्षत्र में भी गोचर करेंगे। बुध को 12 अप्रैल से राहु की युति मिलेगी, जो एक जड़त्व योग का निर्माण करती है। जब बुध राहु की स्थिति एक साथ होती है तो ये मति भ्रम का शिकार देती है। व्यक्ति गलत डिसीजन से, रॉन्ग डिसीजंस के कारण नुकसान करता है। जब बुध मंगल की राशि में हो तो बुद्धि अडिग हो जाती है, व्यक्ति स्वभाव से अडिग हो जाता है, जो ठान ले वही करता है, जल्दबाजी में निर्णय लेता है, क्रोध में आकर नुकसान करता है। तो आइए इसे और बारीकी से समझने के लिए हम देखेंगे राशियों के आधार पर, जिसमें सबसे पहली राशि होगी मेष राशि, क्योंकि मेष राशि के अंदर ही आ रहे हैं बुध।
बुध मंगल की राशि के अंदर आए तो माइंड में चपलता देते हैं, बुद्धि पहले के मुकाबले ज़्यादा कुशाग्र हो जाती है, जब पहले के मुकाबले ज़्यादा तेज चलनी शुरू होती है, क्योंकि मंगल और बुध हैं तो दोनों युवा ग्रह, ये दोनों युवा ग्रह और बुध यहाँ मंगल की अग्नि तत्व राशि में है, यानी स्वभाव में क्रोध भी होगी, बुद्धि में बहुत तेज़ी से जल्दी से झुंझलाहट आ जाएगी, तेज़ी से एक्शन लेने वाले हो जाएंगे, बोलचाल की स्पीड कुछ तेज़ हो जाएगी, बोलने से पहले सोचना बहुत अनिवार्य है, अदरवाइज नुकसान होगा। ये बुध यहाँ मंगल की अग्नि तत्व राशि और शत्रु राशि में है और बुध आपकी राशि से छठे का मालिक भी है, यानी ऐसे समय में स्वास्थ्य का ध्यान रखें, शत्रु हावी हो सकता है, शत्रु पीड़ा हो सकती है। बुध तीसरे घर का मालिक है, यात्रा के दौरान कष्ट, यात्रा के दौरान चोट लगना, एक्सीडेंट होना भी संभावित दिखाई देता है। बुध की यह स्थिति मंगल की शत्रु राशि में है और बुध आपकी राशि से दोनों खराब स्थान के मालिक हैं, इसलिए 8 से लेके 24 अप्रैल ये 16 दिन आपको बहुत ज़्यादा सावधान रखना होगा। इस दौरान कुछ नया ना करें, कोई नया निर्णय ना लें, किसी नए प्रकार के काम में जोखिम ना उठाएं, शरीर को लेकर जोखिम ना उठाएं, स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। आपकी बात या कहते हैं आपकी कोई बात जिसको बाहर के व्यक्ति को पता लग गई या शत्रु को पता लग गई और उससे उसने फ़ायदा उठाया, उससे आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, तो बात भी ऐसे व्यक्ति विशेष से करें जो आपकी बात को लीक ना करे। विश्वास परक व्यक्ति के साथ ही संबंध स्थापित करें, अन्यथा वह आपके शत्रु की तरह आपका व्यवहार करेगा, आपको भीतरी रूप से खोखला करने का प्रयास करेगा। चाहे आप नौकरी के क्षेत्र में हैं, चाहे व्यापार में हैं, लेकिन आपको सावधानी दोनों ही जगह बरतनी होगी। मंगल की राशि में बुध रहेंगे, मंगल राशि से लाभ स्थान में गोचर करेंगे। इसका मतलब है लाभ के अवसर तो ये ग्रह देगा, लेकिन उसको छटपटाहट या क्रोध जल्दबाजी में ख़त्म नहीं कर देना, नुकसान नहीं कर देना। आइए बात करते हैं वृषभ राशि के बारे में। वृषभ राशि के लिए बुध ग्रह परम मित्र होते हैं। वृषभ राशि के लिए बुध दूसरे और पंचम के स्वामी होते हैं, लेकिन इस बार ये बुध राशि से द्वादश में गोचर करेगा और 12 अप्रैल को राहु भी इसे ज्वाइन करेंगे। यानी सबसे पहली बात, दूसरे का मालिक द्वादश में राहु के साथ हो तो कहते हैं भैया बहुत सावधान रहें पैसे के लेन देन में, किसी प्रकार के नुकसान हो सकता है पैसे को लेके लेन देन में नुकसान, आपके साथ कोई फ्रॉड होना, आपके साथ धोखा देना, आपका पैसा फंस जाना। यानी बहुत कोशिश ये करें कि ये 8 से लेके 24 April के बीच में पैसे से संबंधित बड़े लेन देन से बचें। कोई फ्रॉड होना, आज के समय में पैसे को लेकर फ्रॉड हो रहे हैं। आपके बैंक अकाउंट से पैसा किसी ने निकाल लिया, गलत चेक भर के आपसे पैसा ले लिया, यानी कागजी कार्रवाई को लेकर भी होने वाले नुकसान इस बुध की वजह से आते हैं, क्योंकि बुध धन का मालिक है। जब ये राहु के साथ होता है तो छल कपट करके नुकसान करता है। हेल्थ का भी ऐसे समय में ध्यान रखना चाहिए। बुध पंचमेश भी या पंचम भाव बुद्धि का भाव, बुद्धि का मालिक जब राहु के साथ द्वादश में हो, शॉर्टकट्स अपनाने से बचें। शेयर मार्केट में पैसा ना लगाएं, किसी भी नए काम की शुरुआत ना करें, कोई भी नई एंट्री व्यापार के लिए या कोई भी नई एंट्री पैसा कमाने के लिए ना करें, अवॉइड करें, इंतजार करें। 24 April के बाद बुध की युति स्थिति अच्छी हो जाएगी, बुध वृषभ में आएंगे तब ही कुछ नई एंट्री करें। ऐसे समय में शिक्षा के अंदर ध्यान नहीं लगता, शिक्षा में भटकाव देखा जाता है, बुद्धि स्थिर नहीं रहती है। कहीं ना कहीं एजुकेशन को लेकर प्रॉब्लम भी ऐसे ही कॉम्बिनेशंस के कारण देखी जाती है। तो कोई भी नया काम, चाहे वो एजुकेशन को लेके हो, चाहे प्रोफेशनली हो, चाहे कैसे भी हो, बुद्धि को स्थिरता से चलाएं। जैसा आपको दिखाई देगा वैसा होगा नहीं, इसलिए सावधान रहना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आप अपनी ही गलती से अपना नुकसान कर लेंगे। मिथुन राशि, आपकी राशि के मालिक बुध हैं और आपकी राशि यानी इस राशि में बैठा हुआ चंद्रमा वायु तत्व राशि का कहलाता है। व्यक्ति के विचारों में काफ़ी आदान प्रदान देखा जाता है, व्यक्ति की सोच दूरदर्शी देखी जाती है। आपकी राशि के मालिक बुध एकादश भाव में गए। एकादश में ग्रह का जाना लाभ प्राप्ति के संयोग को दिखाता है। आप जो भी वर्क करेंगे उसका आपको मिलेगा ज़रूर। इसको कहते हैं मैंने जो भी मेहनत की उसका मुझे फ़ायदा मिल गया, उसका मुझे लाभ मिला, क्योंकि मैं मंगल की राशि में गोचर कर रहा हूँ और ये मंगल राशि से नौवें यानी भाग्य स्थान में ट्रांजिट कर रहा है। इसका मतलब लाभ मिलेगा, भाग्य आपका साथ देगा। राहु की युति भी 12 April के बाद बुध के साथ आ जाएगी। अब ये बुध राहु का एक योग बनेगा। कहते हैं बुध का राहु और केतु के साथ युति होना अच्छा नहीं होता। ये कॉम्बिनेशन अपने से छोटे भाई बहनों के साथ या बड़े भाई बहन के साथ संबंधों में खटास कर देता है। ये कॉम्बिनेशन ज़रूरत से ज़्यादा बुद्धि चलाने के लिए आपके ऊपर जोर देता है कि आप अपनी बुद्धि को ज़रूरत से ज़्यादा चलाएं। इसको कहते हैं बुद्धि का कुबुद्धि में बदलने का योग। जितना ज़्यादा बुध राहु के निकट होते चले जाएंगे उतने ही ज़्यादा आपको सावधानी बरतनी पड़ेगी, क्योंकि बुध चौथे घर का मालिक भी है। ऐसे समय में प्रॉपर्टी से संबंधित कार्यों में फ़ायदे मिल जाते हैं। स्थान परिवर्तन से या जगह बदलाव के योग भी ऐसे ही समय पर देखे जाते हैं। तो बुध लाभ के लिए तैयार हैं, लेकिन राहु से सावधान रहना है। भगवान शिव की पूजा करनी होगी। भगवान विष्णु की पूजा कर सकते हैं, क्योंकि भगवान विष्णु भी नागों की सरसैया पर लेटे हुए हैं।
चंद्रमा यानी कर्क राशि के मालिक हैं चंद्रमा। चलायमानता से भरी, गहराईता से भरी राशि है कर्क राशि, और इस कर्क राशि के दशम भाव में बुध हैं और राशि से खराब स्थान के मालिक भी हैं। देखिए, आपके लिए यह समय काफ़ी चैलेंजिंग भरा हो सकता है। पहली बात, बुध आपकी राशि से द्वादश और तीसरे के मालिक, दो अच्छे भाव के मालिक नहीं, दशम भाव में बैठेंगे, शत्रु की राशि में बैठेंगे, राहु के साथ संयोग भी बनाएंगे और ये बुध मंगल की राशि में होंगे और मंगल राशि से अष्टम में ट्रांजिट करेंगे। इसका मतलब है बुध की यह स्थिति आपसे व्यर्थ यात्रा कराएगी, व्यर्थ के काम कराएगी, व्यर्थ की उलझनों में डालेगी, बिना वजह का पैसा खर्च कराएगी। क्योंकि बुध तीसरे का मालिक भी है, इसलिए यात्राओं से भरा रहेगा ये समय। काम धंधे को लेकर बेकार की यात्रा करना भी ऐसे समय पर देखा जाता है। व्यर्थ के कार्यों में फंस जाना, ना चाहते हुए भी ट्रैवलिंग करनी पड़ रही है, ना चाहते हुए भी जेब से पैसा निकालना पड़ रहा है। Ups and down in career, काम धंधे को लेकर विशेष ध्यान रखें, चाहे आप नौकरी में हो चाहे काम में हो, लॉस दिखाता है ये कॉम्बिनेशन। नौकरी में अचानक से आने वाली बाधा, जिसको कहते हैं हम अनएक्सपेक्टेड डाउनफॉल, या व्यापार में डिसीजंस को लेकर होने वाले नुकसान इसी योग से दिखते हैं। 8 से लेकर 24 अप्रैल बहुत सावधानी से निकालें, उसके बाद स्थिति कुछ बेहतर होगी। लेकिन अभी सारा जोर बुध और राहु का राशि से कर्म स्थान पे आता है, और कर्म स्थान प्रोफेशनल लाइफ ही नहीं है, कर्म स्थान आपके जीवन में रोजमर्रा के कार्य भी हैं। बात करते हैं सिंह राशि के लिए, जहां सिंह राशि के लिए बुध अकेला प्लेनेट है जो धन देता है। ये परिवार से मिलने वाला धन, वाणी बोलचाल से मिलने वाला धन, साथ ही साथ आप अपनी प्रोफेशनल लाइफ में क्या कर रहे हो उससे मिलने वाले लाभ भी इस बुध की बदौलत ही होते हैं। ये बुध राशि से बैठे हैं नवम के अंदर, यानी बुध की स्थिति दो धन भावों के मालिक होकर भाग्य स्थान में गई, मंगल की राशि में गई और मंगल चल रहे हैं राशि से सप्तम में। इसका मतलब आपका भाग्य आपका साथ देगा, धन के स्वरूप में आपका साथ देगा। ये कॉम्बिनेशन पैसे से संबंधित स्थिति के लिए अच्छा है। ये कॉम्बिनेशन लाभ के अवसर देगा, प्रमोशन कराएगा, पद प्राप्ति देगा, पैसे का आवक बढ़ाएगा, रुका हुआ पैसा वापस आएगा। क्योंकि अभी तक बुध कहाँ थे? अष्टम में नीच होके चल रहे थे। अब ये बुध कहाँ पहुंच गए? लाभ भाग्य स्थान में। दो धन भाव के मालिक लाभ में पहुंचे तो उसके कहते हैं मेरा धन भाग्य से जुड़ गया, अब मैं जो प्रयास करूंगा वो प्रयास मेरे सफल होंगे, उन प्रयासों में मुझे सफलता मिलेगी, गेन मिलेगा। वो गेन प्रोफेशनली भी अच्छा है, नौकरी के से भी अच्छा है, प्रमोशन से भी अच्छा है।
राहु का एंट्री इसके साथ हो जाएगी। जब राहु मंगल की राशि में बुध के साथ आए तो उत्तेजित होने से बचें, जल्दबाजी में निर्णय नहीं लेना है, गड़बड़ी नहीं करनी है, बस इसी का ध्यान रखना है। आपका भाग्य का लिखा हुआ आपको जरूर मिलेगा। कन्या राशि आपके लिए बुध राशि के मालिक हैं, आप पृथ्वी तत्व राशि के मालिक हैं, बहुत बेस से जुड़े हुए हैं, बहुत ज़्यादा मेहनती हैं, इतना ज़्यादा सोच विचार ना करके कर्म पर विश्वास ज़्यादा रखते हैं आप। और आपकी राशि के मालिक जब राशि से अष्टम में हो तो सावधान हो जाओ, क्योंकि राशि से दशम का मालिक भी बुध है। प्रोफेशनली रॉन्ग डिसीजंस नहीं लेने, प्रोफेशनली जल्दबाजी नहीं करनी, काम को लेकर, नौकरी को लेकर कोई भी बदलाव नहीं करना है, जल्दबाजी नहीं करनी है। ऐसे समय में काम धंधे को लेकर अचानक से नुकसान देखे जाते हैं, क्योंकि ये बुध है, इसलिए इस, इसका आधार आपकी बुद्धि होगी, इसका आधार आपके डिसीजंस होंगे। ये चीज़ आपको जीवन में परेशान कर सकती है। जीवन में छोटे-छोटे गलत निर्णय भी व्यक्ति को बहुत बैकफुट पर धकेल देते हैं। जब ये राशि का मालिक होकर अष्टम में हो तो अवश्य ही ये बाधाओं का और अड़चनों का भाव है। स्वास्थ्य का ध्यान रखें, गोपनीय शत्रुओं से बचें, अपनी योजना किसी के साथ शेयर ना करें, जल्दबाजी ना करें, क्रोध में आकर अपना नुकसान ना करें, क्योंकि ये मंगल की शत्रु राशि है, ये अष्टम भी है, यहाँ राहु की युति भी होगी, इसलिए कुल मिलाकर कॉम्बिनेशंस नकारात्मक स्थिति को दिखाता है। बुध यहाँ मंगल की राशि में है और मंगल बैठे हैं छठे घर के अंदर, ऐसे में शत्रु आपको पीड़ा पहुँचा सकता है। स्वास्थ्य हानि के योग, नुकसान होने के योग प्रबल दिखते हैं। भगवान विष्णु की उपासना करें, मैं कहूँगा विष्णु सहस्रनाम का पाठ करना चाहिए। ऐसे समय में व्यक्ति को अट्ठारह आठ से लेकर चौबीस तक रोजाना विष्णु सहस्रनाम का पाठ करना चाहिए, या ओम नमो भगवते वासुदेवाय की मालाओं का जाप भी आप कर सकते हैं, क्योंकि बचना होगा आपको इस, इस समय पे, यह आपके लिए सही गोचर नहीं है। तुला राशि जो कि शुक्र प्रधान राशि है, वायु तत्व राशि है, लेकिन बैलेंसिंग राशि है, यानी आज शुक्राचार्य के भरपूर गुण इस राशि के अंदर मिलते हैं। अब आपकी राशि से सप्तम में बुध का ट्रांजिट है। भाग्य का मालिक जब केंद्र में चले, क्योंकि बुध आपकी राशि से भाग्येश है, भाग्येश का राशि से सप्तम में आना भाग्य के लिए बेहतर है। ये सप्तम है तो इसको कहते हैं जीवन में कभी किसी के आने से प्रगति होना। जीवन साथी के आने से प्रगति हो रही है, कोई लाइफ पार्टनर मिल रहा है, कोई विपरीत लिंग का व्यक्ति आपके जीवन में आता है, यानी स्त्री के लिए पुरुष, पुरुष के लिए स्त्री, आपके जीवन में उनके आने से आपको काम हो रहा है, या उनके सहयोग से आपको कुछ दिनों के अंदर कोई व्यक्ति आपसे टकराया, उसने आपसे बात क्यों करा, ठीक है आपका काम मैं करा दूंगा, उसका भी काम हो गया, आपका भी काम हो गया, आपको लाभ हो गया, आपका भाग्य ने आपका साथ दिया। इसको कहते हैं ईश्वरीय कृपा और भाग्य से आपका काम निकल जाना।
कि आप किसी काम के लिए प्रयास करते हो, वो काम हो नहीं रहा है, अड़चन आ रही है, लेकिन अब वो काम निकल जाएगा, अब वो काम सफलता की तरफ जाता दिखाई देगा। बुध यहाँ मंगल की राशि में है और मंगल कहाँ होंगे? राशि से पंचम में। इसका मतलब मंगल भी यहाँ धनदायक हैं। आपकी सोच, आपकी बुद्धि, सभी स्तर पर ये बुध बेहतर हैं। ये हायर एजुकेशन के लिए अच्छा कॉम्बिनेशन है, शिक्षा प्राप्ति के लिए अच्छा, शिक्षा में सहयोग मिलना, शिक्षा में वृद्धि करना, आपकी बुद्धि से, आपकी सोच से आप आगे बढ़ते हैं, उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन बहुत ही बेहतर दिखाई देता है। तो कुल मिलाकर कॉम्बिनेशन बेहतर है। राहु केतु का ट्रांजिट भी 12 अप्रैल को यहाँ होगा, जिसके बारे में मैंने अलग से वीडियो में बताया भी है कि तुला राशि वालों के लिए राहु केतु का ट्रांजिट कैसा है, आप एक बार उसको भी अवश्य सुनें। वृश्चिक राशि मंगल प्रधान राशि है, गहराई की राशि है, बहुत सोचने वाली राशि है, इंतजार करते हैं, मेहनती हैं, समय आने पर बदला लेते हैं ऐसे लोग। आपकी राशि से छठे घर में यानी शत्रु भाव में शत्रु ग्रह बुध जब राहु के साथ हो तो कुछ ना कुछ शत्रु पीड़ा तो होगी, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम तो ये प्लेनेट देने का प्रयास करेगा। अब ये लाभ का मालिक है, आपके पैसे को रोक लेगा, आपके लाभ को रोक लेगा, आपको बीमारी दे सकता है, बीमारी पे आपको खर्च करा सकता है। जब ये राहु के साथ होता है तो आंतों से संबंधित रोग, हर्निया, इंटेस्टाइन, अपेंडिक्स, ये सब इसी कॉम्बिनेशंस के रोग होते हैं, इन्हीं से मिलता है व्यक्ति को नुकसान। तो छठे का बुध जब राहु के साथ आ जाएगा, क्योंकि राहु भी 12 अप्रैल को यहाँ आएंगे, जब ये इसके साथ आ जाएगा तो आपको यहाँ पर बरतनी होगी बहुत ज़्यादा सावधानी, स्वास्थ्य से खिलवाड़ नहीं करना है, जोखिम नहीं लेना है, ऐसा कोई रिस्क नहीं उठाना है जो आपके पैसे को अटका दे या फंसा दे। ये कॉम्बिनेशन पति पत्नी के बीच तालमेल के लिए भी ज़्यादा अच्छा नहीं, क्योंकि 12 अप्रैल के बाद राहु केतु का ट्रांजिट भी आपकी राशि से खराब स्थानों में होगा। द्वादश और छठा, और ये द्वादश और छठे दोनों अच्छे नहीं होते। आप किसी भी शास्त्र में पढ़ लीजिए, चंद्रमा से यानी आपकी राशि से छः बारे में राहु केतु का गोचर अच्छा होता ही नहीं है। जब वो जिन भावों में बैठेगा उन भावों से संबंधित तकलीफ अवश्य निकाल के लाएगा। इसलिए आप चाहें तो राहु केतु का गोचर मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, वहाँ से आपको पता चलेगा कि एग्जैक्टली राहु केतु क्या करेगा, क्या बचाव करना है और क्या रेमेडी करनी है। धनु राशि बृहस्पति प्रधान राशि, और आपके लिए सबसे ज़्यादा खुशखबरी कि 13 अप्रैल को बृहस्पति का राशि परिवर्तन होगा। बृहस्पति मजबूत हो जाएंगे, यानी राशि का लॉर्ड ब्रह्मांड में स्वराशि का होके मजबूत होगा, और शुरुआत के 3 महीने में तो ये स्वयं नक्षत्र होके चलेगा। अब बुध आपकी राशि से पंचम में आएंगे। बुद्धि का मालिक पंचम में हो तो बुद्धि के लिए अच्छा, चपलता के लिए अच्छा होता है, लेकिन जब राहु उसके साथ मिक्स हो जाए तो इसको कहते हैं व्यक्ति स्वार्थ और लालच के वशीभूत होकर अपना नुकसान करता है। व्यक्ति स्वार्थ और लालच में पड़कर अपने जीवन में अपना नुकसान कर लेता है, वो ये कॉम्बिनेशन से ही आता है।
कि बुध जब पंचम में चले, सप्तम का मालिक पंचम में हो, लव रिलेशनशिप्स दिखाता है, पढ़ाई के दौरान किसी के साथ अट्रैक्शन को शो करता है, तो वहीं वो दशमेश भी है। इसका मतलब है आपने जिस चीज़ में एंट्री करी है, जिस क्वालिफिकेशन में आपने एंट्री करी है, उसमें लापरवाही के कारण होने वाले नुकसान, बुद्धि के कारण होने वाले नुकसान इस पंचम में बैठे बुध राहु के संयोग से आते हैं। बृहस्पति स्ट्रांग होंगे तो वो आपको बचाव तो करेंगे, लेकिन कहते हैं जब बुद्धि ही ठीक काम नहीं कर रही है तो बृहस्पति भी कितना सहयोग करेंगे। बस वो आपका सम्मान बचाए रखेंगे, बाकी जो नुकसान होगा वो आपको पता होगा कि मैं अपना कितना ज़्यादा नुकसान कर चुका हूँ। क्योंकि बुद्धि का मालिक है, मंगल की राशि में राहु के साथ है, चपलता जरूर दिखाएगा, शॉर्टकट्स अपनाने का प्रयास जरूर करेंगे आप, बुद्धि में तेजी जरूर आएगी, सोचेंगे जल्दी से आगे बढ़ जाऊं, जल्दी से निकल जाऊं। धीरे धीरे चलो, कछुए की तरह चलो, खरगोश चाल में पकड़े जाओगे, मारे जाओगे। आइए बात करते हैं मकर राशि, शनि की राशि, जो शनि अपनी ही राशि में प्रबल होकर चल रहे हैं और पूरे अप्रैल में लगभग अंत तक भी शनिदेव इसी राशि में रहेंगे, यानी राशि का मालिक मजबूत। आपकी राशि से भाग्येश हैं बुध, छठे का मालिक है बुध, यानी मेहनत कराने वाला भी प्लेनेट यही है, संघर्ष कराने वाला ग्रह भी यही है, तो भाग्य को चमकाने वाला ग्रह भी यही है जो राशि से चौथे घर में आ रहा है। यानी बुध एक सौम्य ग्रह है। भाग्येश का चौथे घर में जाना सुख साधन दिलाता है, भाग्येश का चौथे घर के अंदर जाना सुख साधनों में वृद्धि करने वाला होता है। लेकिन कभी-कभी कहते हैं व्यक्ति ने जो सुख साधन खरीदे उसका वो खुद भोग नहीं कर रहा। कैसे? मान लो तबीयत खराब है, डॉक्टर ने कहा शुगर बहुत ज़्यादा चल रही है, रसगुल्ला सामने लेकर आए हो घर में सबके लिए, बाकी सबने खाया, आपने नहीं खाया। छठे का मालिक भी है बुध, चौथे घर में राहु के साथ भी एंट्री करेगा। इसका मतलब है आपने प्रयास तो पूरे कर रहे हो, लेकिन फिर भी किसी ना किसी कारण से परिवार का जो माहौल है वो शांति भरा नहीं है। परिवार का जो माहौल है किसी ना किसी प्रकार से तंग है, घर के अंदर किसी ना किसी प्रकार की खुशियों की कमी है, वो इसी कॉम्बिनेशन से आती है। जब ये राहु के साथ होता है कि राहु केतु एक्सेस 18 महीने तक मेष और तुला में रहेगा। आप इसके बारे में विस्तृत जानकारी मेरे चैनल पर जाकर ले सकते हैं, आपको पता चल जाएगा कि राहु केतु यहाँ क्या करेंगे। क्योंकि शास्त्र उठाइए और पढ़िए कि राशि से चंद्रमा से चौथे घर का राहु केतु कैसा होता है, तो आपको वहाँ जवाब मिलेगा। दुनिया कुछ भी कहती हो, शास्त्र उठाओ, खुद भी पढ़ने का प्रयास करो। इसलिए जहाँ एक तरफ बुध अच्छा है, वहीं एक तरफ बुध आपको चिंताएं भी दे रहा है। कुंभ राशि, वाकई में ही ग्रह गोचर कुंभ राशि वालों के लिए बहुत बेहतर चल रहे हैं। कुंभ राशि के लिए मंगल, शुक्र और बृहस्पति की युति राशि में ही चलती दिखाई देगी आपको। तेरह April के बाद बृहस्पति का राशि परिवर्तन भी हो जाएगा और वो राशि परिवर्तन बृहस्पति स्वराशि के हो जाएंगे। कुछ समय में शुक्र भी उच्च के हो जाएंगे, यानी सभी प्लेनेटरी पोजीशन आपके फेवर में और आपकी राशि के मालिक पंचमेश बुध। पंचम भाव शिक्षा, बुद्धि, संतान का भाव है। जब ये बुध तीसरे घर में चले तो कभी-कभी ऐसे समय में शौक उजागर होते हैं। कुछ चीज़ बंद हो गई थी, लाइफ का रूटीन खत्म हो गया था, जिम जाना छोड़ दिया, योगा प्राणायाम छोड़ दिया, काम करना बंद कर दिया, अच्छी खासी हॉबी थी पढ़ने लिखने की, वो सब छूट गई। कहाँ से? पहले समय में। लेकिन अब वो बुध कहाँ आ गया? तीसरे में। कुछ ना कुछ उजागर होगा, या तो आपका कोई दोस्त ही आपको मिलेगा, पड़ोसी मिलेगा, अरे नहीं आपने ये सब चीज़ छोड़ दिया, आइए कल से चलते हैं, फिर से शुरुआत करते हैं, फिर से लाइब्रेरी चलते हैं, पढ़ाई शुरू करो, फिर से कोर्स ज्वाइन करते हैं, फिर से ऑनलाइन पढ़ाई करते हैं, फिर से शिक्षा करते हैं, फिर से किताब उठाते हैं, नए सिरे से शुरू करते हैं। यानी एक शुरुआत करने का समय, क्योंकि पंचमेश यहाँ इसके साथ है और राहु मंगल की राशि में, यानी अगर एक बार आपने जिद पकड़ ली तो समझ लीजिए आप उस चीज़ में कामयाब हो ही जाएंगे, क्योंकि बाकी ग्रह आपके फेवर में है। यानी कुल मिला के पंचम के भरपूर फल मिलना, शिक्षा के लिए यात्रा करना, कोचिंग सेंटर के लिए यात्रा करना, कहीं एडमिशन ले लिया आपने, घर से थोड़ा दूर चले गए, आप चाहते थे कि आपका सिलेक्शन वहाँ हो जाए, वहाँ आपका सिलेक्शन हुआ, आप चले गए, आपने यात्रा की, ट्रैवलिंग की, वहीं जाके रह रहे हैं, वो सब इसी कॉम्बिनेशन से आता है। तो कुल मिला के स्थिति अच्छी है। बात करते हैं मीन राशि के लिए। बृहस्पति प्रधान राशि जो तेरह April से मजबूती प्रदान होगी, क्योंकि बृहस्पति का राशि परिवर्तन होगा। अब बुध वाणी भाव में है। देखिए मीन राशि के लिए बुध को बाधक कहा गया, क्योंकि ये चौथा और सप्तम के मालिक हैं। राहु के साथ बारह April से राहु ज्वाइन करेंगे। बुध मंगल की शत्रु राशि में दूसरे घर में राहु के साथ तो वे ऑफ टॉकिंग को सुधारें, जल्दबाजी से बचें, ऐसी वाणी का प्रयोग करें जो दूसरे को दुखी ना दे। जहां जितना ज़रूरत है उतना कोशिश, क्योंकि ऐसा प्लेनेट एक्स्ट्रा स्पोकन बनाता है व्यक्ति को। जहां आपकी ज़रूरत नहीं है वहां आपको बोलना नहीं है, ये आप विशेष ध्यान रखें। जितनी ज़्यादा वाणी पर संयम रखेंगे, विराम रखेंगे, जब आपका नंबर आए आप भरपूर बोलिए, आपको पूरा मौका मिलेगा। लेकिन दूसरे की बात में भी घुस गए, बीच में बोल दिए, अपने आप को ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी दिखाने के लिए, ज़्यादा होशियार दिखाने के लिए बताने लगे कि मुझे ये भी आता, मुझे वो भी आता है। ऐसा सभी जगह हो सकता है। आप व्यापार में भी ज़्यादा बोल सकते हैं, आप नौकरी में कलीग्स के साथ ज़्यादा बोल सकते हैं, आप प्रेजेंटेशन में बॉस के सामने ज़्यादा बोल सकते हैं। तो उससे ध्यान रखें, क्योंकि राहु जब आएगा तो पटकनी देगा, नुकसान करेगा। ये कॉम्बिनेशंस पति पत्नी के संबंधों के लिए भी अच्छा नहीं है। आर्गुमेंट्स करते हैं ऐसे कॉम्बिनेशन में हस्बैंड वाइफ, एक दूसरे के ऊपर आरोप लगाते हैं, एक दूसरे से सुपीरियर साबित होने के लिए चलते हैं कि मैं ज़्यादा होशियार हूँ या तुम ज़्यादा होशियार हो, मुझ में ज़्यादा दिमाग है या तुम में ज़्यादा दिमाग है। तो वो कहाँ से आता है? ये कॉम्बिनेशन बहस में बदल जाता है। तो उसका आपको यहाँ विशेष तौर पर ध्यान रखने की ज़रूरत है। तो ये था सभी बारह राशियों के लिए बुध ग्रह का राशि परिवर्तन आठ से चौबीस April तक रहेगा, लेकिन ट्रांजिट छोटा हो या बड़ा हो, अगर प्लेनेट को कोई घटना घटानी है तो वो घटा के रहेगा, चाहे उसको दो ही दिन क्यों ना मिले। और यहाँ तो लगभग सोलह सत्रह दिन का ट्रांजिट रहेगा। ये भी अपने आप में उठापटक कर सकता है, उसके बारे में मैंने आपको अलग-अलग राशियों की जानकारी दी है। फिर से नए विषय के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा मैं, तब तक के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। जय श्री राम।